अगर आप बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं और आप बहुत सारी चीज़े ट्राइ करकर ठक चुके हैं फिर भी आपका वेट गेन नहीं हो रहा है यानि आपका वजन नहीं बढ़ रहा है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है अगर बढ़ता भी है तो बहुत सारी चीज़े मारकेट से ले लेते हैं बहुत सारे सप्रिमेंट्स ले लेते हैं फिर भी हमारा वेट नहीं बढ़ता है अगर बढ़ता भी है तो बहुत सारी साइड इफेक्ट हो जाते हैं हमें तो उन सब चीज़ों को हमें अवोईट करना है हमें नाचरल तरीके से अपना वजन बढ़ाना है तो मैंने कुछ दिनों पहले दो वीडियो डाली थी एक था कि मोटी लड़किया कैसे कपड़े पहने और दूसरा था पतली लड़किया कैसे कपड़े पहने तो मैंने एक चीज़ नोटिस की कि जो मेरा वीडियो था कि पतली लड़किया कैसे कपड़े पहने वो वीडियो ने का दो यूँँ हुलोग कोकी सब्लाइब है क्वार्व को फॉर दो सब्सक्राइब जो कि लोगों से आपके सब्सक्राइब siyausz करें कर एक रेहाँ कि आपको आज यहसे आप और चाहिए वा वारी जिसे आप डेली खा सकते हैं और आपका धिरे-दिरे वजन बढ़ता रहेगा और कुछ चीजे आपको अवाइट करनी है कुछ चीजे नहीं खानी है इस वीडियो के बाद में कुछ ऐसे वीडियो भी लेके आऊंगी जिसमें मैं योगा पोज भी बताऊंगी कि आप कैसे कौ इसके बारे में सोचा है अगर नहीं सोचा तो मैं बताती हूं वह अपनी काब साइकल को ही कम करते हैं ज्यादा करते हैं यानि अपने काब इंटेक को ज्यादा करते हैं अगर वजन कम करना है तो अपने काबो हाइडरेट के इंटेक को कम कर देते हैं तो इस तरीके से अपन काब साइकल को थोड़ा सा बैलेंस करके अपना वजन बढ़ा या घटा सकते हैं तो बहुत सारे जो पतले लोग है उनका नाचरली मेटाबॉलिक रेट बहुत ज़दा हाई है जिसकी वज़े से उनका वेट नहीं बढ़ाता है तो अपने इस अत्म अपने दिमाग को थोड़ा सा गुमरा करके जिसे कहते हैं अपना वेट बढ़ा सकते हैं तो आज मैं बताऊंगी तो आपके तो हमें protein और fat तो उसी मात्रा में खाना है जितना हमें खाना चाहिए तो यानि आपका maximum जो होना चाहिए वो carbs के ओपर depend है तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कौन कौन सी चीज़े आपको खानी है कौन कौन सी चीज़े avoid करनी है और कप क्या खाना है तो आज मैं इन सारी चीज़ों को आपको बताऊंगी जिसे आपको सारे doubts क्लियर हो जाए और आपका naturally वजन बढ़ जाए तो आपको बिलकुर भी परेशान होने की जरुरत नहीं आप बिंदास कुछ भी खा सकते हैं बस कुछ चीज़े avoid करनी है तो हम जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं बट उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को भी हिट कर दीजे जिससे अगर मैं कोई भी नई वीडियो डालो तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए तो हम जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं तो मैंने एक चार्ट बनाया है जिसमें मैंने सारी चीज़े नो डाउन कर ली है तो स्मूधी में क्या क्या डालना है आपको तीन मीडियम साइज बनाना डालना है बनाना बहुत जद अच्छा होता हमारे वेड गेन के लिए तो बनाना डालना है उसमें डालना है आपको चार बडाम उसके बाद आपको उसमें डालना है पांच खजूर खजूर बहुत ज पीनी है जब तक आपका वेड गेन ना हो जाए आपको यह डेली स्मोधी पीनी है और यह बहुत टेस्टी होती है और बहुत ज्यादा आपके अंदर एनरजी लाती है और आपको थोड़ा जल्दी जल्दी भूग भी लगती है जिसकी वज़े से आप खाएंगे तो आपका व पीनाथ सकते हैं जल्की दाल को यह बहुत नहीं है अँब ज्याला ऑफ तो ज्यादा खाएंगी जल्के होता है अन्यूमय को जड़े अगा शिल्क्राइड के यह जीना है संदाइन के बाद सिखाएंगे है मुण कैयाट भी तो यह ज注ड़ा इना हो प्यार ज़्वना, उरक चने कि दाल आपको छिलका हटागे ख़ाना है, उसके बाद आपको खाना है सबजी जैसे आप नमल खाते हैं कोई भी green vegetables, green vegetables आपको खाना है, उसमें बहुत सारे vitamins, minerals होते हैं, जो आपकी body के लिए बहुत जयादा आपको ग्रीन वेजेटेबल के साथ आलु एड़ करना है तो आलु आड़ करेंगे तो इससे आपका वेड गेन होगा वहाइदा अलूबी तो आपको गी इंकलूट करना है तो घी आपको स्किप नहीं करना है और घी डाली घी बहुत-चेन वुजन अब गाना चुरूट समय एकलदेश्य होता है और आप इसमें इससे आपको प्रॉपर फैट मिलता है जिसे आपको शुन्स पोह राइस उन दोर और बहुत ही ज्यादा हेल्दी होते हैं, ब्राउन राइस भी और वाइट राइस तो आपका वेट बढ़ाने में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं इसे आफ रूट चार बना कि उसको खाईये और आपका इससे वेड भी बढ़ेगा और बहुत टेस्टी भी लगता है और हाँ आप अमरूद भी खा सकते हैं अमरूद तो बहुत अच्छा होता है गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है उसके बाद आपको अब को सबसे है यह आप अपको जब्वाद खाना है अगर माकथ है धाल को सब्कूपने को के द्सक्र देगे है और खांवल्य अगर रहेंगे तो जादा खाएंगे और ज़्यादा अक्छे से अप अपनाशक बढ़ा सकते ही नाच्रल में उसके बाद आपको भाना है वह देली आपको आपको डेली दो छेने खाने हैं उसका ड्रस आप निकाल दीजिए और आप दो छेने डेली खाना है या अगर आप एक दिन छेना खालीजी एक दिन पनीर खालीजे तो यह सारी चीजें बहुत जादा इंपोर्टेंट है और रात में जैसे आप सबसी रोटी काते हैं तो ग्र बन करने हैं क्योंकि चै कोफी से क्या हो तो हमारा पेट थोड़ा भाष्याटा है ज्यादा फुल करते हैं वसमें कैफीन होने की विझवेली विज़ह से में बहुत भारीपन लगता है जिससे हम खानावना नहीं खाते हैं खाना बहुत सारी लोग चाइप जिज आपको अब आको च्राइब अच्छा होता है अब अबुछ अब शुमि Gentlemen... इसटिका भी एक दिन पर आपको भी तुब आपको अधि अब जगाना योगर्ट लेना है आप एक कटोरी अपना दही लीजिए उसमें चीनी डाली एक चमच और आप उसको अच्छे से का लीजिए और आपको पानी को पीना है पानी जितना पीएंगे आपके बॉड़ी से टॉक्सिंस निकलते रहेंगे तो आपकी बॉड़ी तो आपको खाना कुछ भी खाने में ज् से देखिए और आप जितना इन सारी चीजों को इंकलूट करेंगे आप मैं ट्रस्ट मी मैं कह रही हूं अगर आप इन सारी चीजों को फॉलो करते हैं तो आपका वजन आप एक महिने में खुद बताएंगे कि आपका वजन बढ़ना शुरू हो गया है यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट चीजे हैं तो आपको इसको स्किप नहीं करना है और आप अगर सुबा चाहें तो मॉर्निंग में आप चने भीगो के खा सकते हैं बहुत ही ज्यादा यमी और टेस्टी होता है बट चने आपको ऐसा करना है कि आपको चने की डाल का कुछ पराठा खा लीज में देख डाठा यह थीजिए भीट च अटीजे तो यह थी मेरी सारी इंपोर्टेंट इनपोर्मेशन और सारे टिप्स और प्रिक्स तो आपको पता चल कि परदा के डाने पनी ओना है तो आप आप अपना वजन बढाने के लिए रेडि हो जाए सारा स्ट्रेस दिल से निक और एक positivity के साथ positive feeling के साथ इन सारी चीज़ों को अपनाईए अपने lifestyle में changes लाइए टाइम से उठीए टाइम से सोईए थोड़ा सब workout करें और workout की भी हमें वीडियो जल्दी से लाने वाली हूँ तो इन सारी चीज़ों को follow करती रही है और मेरे चानल को देखती रही है और subscribe कर दीजिए शेयर कर दीजिए तो आप ऐसे अच्छी ची वीडियो देखने के लिए में चानल टिप्स और ट्रिक्स में बने रही है तो आज के लिए thank you so much और फिर मैं जल्दी से आपसे मिलती के साथ नहीं इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तिल दिन बाई बाई टेक केर।